दोस्तों, मानसून का मौसम चल रहा है और हर जगह लगभग बारिश हो रही है। हमारे बिहार में तो बहुत ही ज़्यादा बारिश हो रही है, रोज़ ही एक बार बारिश हो जा रही है। वैसे में दोस्तों ये देखिए, ये नाग चंपा का प्लांट है और नाग चंपा का प्लांट बहुत ही ज़्यादा फ्लावरिंग कर रहा है बारिश के मौसम में भी। बहुत सारे फूल जो होते हैं वो गल के ख़त्म हो जा रहे हैं, गिर जा रहे हैं, टूट जा रहे हैं, क्योंकि बारिश बहुत ज़्यादा हो रही है। वैसे में दोस्तों बारिश के मौसम में अगर हम नाग नाग चंपा की केयर करते हैं तो हमें ये बहुत अच्छा रिजल्ट देते हैं। आपको ये नवंबर दिसंबर तक ऐसे ही फ्लावरिंग करते रहते हैं। इसके जो फूल होते हैं बहुत ज़्यादा बड़े बड़े और गुच्छे में खिलते हैं। तो ये जो मेरा प्लांट है दोस्तों, ये मार्च अप्रैल से ही इसमें फ्लावरिंग हो रही थी। तो फरवरी अप्रैल में मैंने इसकी एक वीडियो डाली थी, उसमें भी फर्टिलाइज़र दिया था। और उसके बाद दोस्तों देखिए, ये मेरा जो प्लांट है कितने ज़्यादा हैवी ब्लूमिंग कर रहा है और गुच्छे में फ्लावरिंग कर रहा है बड़े बड़े साइज़ में, और पत्तियों भी बहुत चमकदार हो गई है। तो दोस्तों अब बारिश का मौसम है, तो बारिश के मौसम में कौन कौन सा फर्टिलाइज़र देना है इसमें, ताकि हमारा ये जो प्लांट है अभी भी फ्लावरिंग करता रहे नवंबर दिसंबर तक। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक बने रहेगा कि बारिश के मौसम में कौन सा फर्टिलाइज़र देते हैं और इसकी कैसे केयर करते हैं। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे और अपने अपने कामों में मस्त और व्यस्त भी होंगे। तो अपने चैनल grihavatika में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। चंपा की कोई भी वैरायटी हो दोस्तों, बरसात के मौसम में ज़्यादा केयर करनी पड़ती है, क्योंकि चंपा का जो भी प्लांट है उसको पानी बहुत कम चाहिए। गर्मियों में भी हम इसमें पानी कम डालते हैं और बारिश के मौसम में तो अगर लगातार बारिश हो रही है तो ये जो फूल है वो गल के गिरने लगते हैं, तो इसलिए पानी बहुत कम डालना पड़ता है। और बारिश के दिनों में ज़्यादा अगर हम केयर करेंगे इसके प्लांट्स को तो हमें ये अच्छा रिजल्ट देते हैं। तो देखिए, ये जो मेरा प्लांट है इसको अप्रैल महीने में मैंने इसकी वीडियो भी डाली थी और अप्रैल महीने में इसमें फर्टिलाइज़र दिया था। उसके बाद ये मेरा जो प्लांट है बहुत ही हैवी फ्लावरिंग कर रहा है। ये जो प्लांट है मेरा, देखिए कितना बड़ा हो गया है, बिल्कुल ये आठ फीट का चला गया है। तो इसमें हर ब्रांच में कलियाँ बनी हुई है, इस तरह से स्टिक इसमें निकलते हैं और स्टिक ये इसमें फ्लावरिंग करते रहते हैं। तो हर ब्रांच में इस तरह से स्टिक निकले हुए हैं और देखिए कितने ज़्यादा इसके फूल खिले हुए हैं। इसके जो फूल के साइज होते हैं दोस्तों वो बहुत बड़े-बड़े होते हैं। देखिए कितने ऊंचाई पर चला गया है। तो दोस्तों अभी इसको जो केयर करनी है, इसको तो वैसे ही परमानेंट प्लांट है तो इसको धूप में हमें रखना ही है। इसको बारिश का मौसम है, बारिश हो भी रही है दोस्तों, फिर भी कभी-कभी धूप निकलती ही है, तो उस समय हमें इसमें पूरे धूप में रखना है ताकि इसको पूरा धूप मिल सके, इसकी जो मिट्टी है वो सूखता रहे, ताकि ये ज़्यादा इसकी मिट्टी गीली ना रहे। गीली होने पर ये प्लांट ख़राब होने लगता है। इसके जो ये देखिए, ये मदर प्लांट है मेरा और ये चार साल पुराना प्लांट है और इसी की कटिंग से मैंने यहाँ पर लगाया है। और प्रून कर कर के दोस्तों देखिए कितने सारे इसके प्लांट्स बना लिए हैं। तो जब भी प्रून, प्रून करते हैं तो वहाँ से नए नए ब्रांच निकलते हैं।
और यहाँ पर जितने भी मैंने प्रून करके कटिंग मिलती है उसको मैं फेंकती नहीं हूँ, हमेशा कटिंग लगाती हूँ और किसी किसी को दे देती हूँ। मैं नीचे भी बहुत बड़ा मेरा प्लांट हो गया है नाग चंपा का, तो नीचे भी मैं ज़मीन में लगा के रखी हूँ। देखिए इसमें भी फ्लावरिंग करने लगा है। तो कटिंग तो ये बारिश के मौसम में बहुत आसानी से लग जाता है और फरवरी के मौसम में भी ये प्लांट्स कटिंग से बहुत ज़्यादा बन जाता है। तो कटिंग तो लग ही जाती है दोस्तों, और कटिंग से ढेर सारे प्लांट्स भी बन जाते हैं। और जहाँ से हम कट करते हैं वहाँ से बहुत ज़्यादा घना ये प्लांट हो जाता है, इतने ज़्यादा रूट सॉरी इतने ज़्यादा ब्रांच निकलते हैं कि हर ब्रांच में फूल ही फूल दिखते हैं दोस्तों। तो इसको बारिश के मौसम में, गर्मी के मौसम में तो हम इसमें दो दिन एक दिन में पानी डालते हैं, बहुत तेज़ धूप निकलती है। लेकिन बारिश के मौसम में क्या करें, इस प्लांट्स को हटा भी नहीं सकते हैं क्योंकि धूप भी, भी इसको चाहिए, तो धूप में रखना बहुत ज़रूरी है। लेकिन बारिश का पानी अगर लगातार पड़ रहा है तो गमले का ड्रेनेज सही रखें ताकि जो जो भी पानी जा रहा है गमले में वो नीचे से निकल जाए। मिट्टी बिल्कुल मॉइस्चर युक्त रखें, क्योंकि गीली मिट्टी अगर ज़्यादा रहेगी तो ये इसके रूट्स गल जाते हैं और प्लांट्स ख़त्म हो जाते हैं। तो हमेशा इस प्लांट्स की मिट्टी गीली न रहे और इसमें हवा लगती रहे, मिट्टी में ऑक्सीजन प्लांट्स को मिलता रहे, इसके लिए हमें सप्ताह में एक दिन गुड़ाई कर देना चाहिए। अगर मिट्टी गीली रहती है, हमेशा बारिश का पानी इसमें रहता है, तो भी इसके रूट्स को बचा के दोस्तों इसकी गुड़ाई ज़रूर करें ताकि इसको रूट्स में हवा लगती रहे और मिट्टी ऊपर नीचे करते रहेंगे तो मिट्टी भी सूखती रहेगी। तो सप्ताह में एक दिन ज़रूर गुड़ाई करें। नाग चंपा की पत्तियाँ होती है, देखने में बहुत खूबसूरत चमकदार होती है और छोटे-छोटे साइज़ की होती हैं। आगे से बिल्कुल नाग के फन जैसा होता है, सांप के फन जैसा, इसलिए शायद इसे नाग चंपा कहते हैं। देखने में तो ये खूबसूरत लगता ही है दोस्तों और चमकीला भी होता है। इसके जो फूल होते हैं वो और भी ज़्यादा खूबसूरत होते हैं, बट इसमें खुशबू नहीं होती है। लेकिन जो जनरल चंपा होता है जिसको हम पूजा के रूप में यूज करते हैं, इसको पूजा में नहीं हम शामिल करते हैं इसके पत्ते फूलों को। लेकिन जो जनरल चंपा होता है उसके फूल को हम आ, पूजा के रूप में शामिल करते हैं तो उसमें बहुत ज़्यादा खुशबू आती है। उसकी पत्तियाँ भी बहुत बड़ी-बड़ी होती है। तो दोनों अलग-अलग दोस्तों होते हैं। ये इसके जो फूल, उसके जो प्लांट होते हैं वो एक पेड़ जैसा बन जाता है, लेकिन ये एक झाड़ जैसा बना रहता है। ये जितना कटिंग करेंगे उतना ही ये घना और बुशी बनेगा। लेकिन चंपा का जो प्लांट होता है वो लैगी हो जाता है, मोटे-मोटे उसके ब्रांच हो जाते हैं और ऊपर जाके वो पेड़ जैसा बनता है। इसके जो फूल होते हैं ना चंपा के, वो बहुत खुशबूदार होते हैं और बहुत सारे कलर में आते हैं। जैसे ये कलर है वाइट और येलो के शेड में है, ये के रेड कलर में है मेरे पास। तो ये चंपा में खुशबू बहुत ज़्यादा आती है, लेकिन नाग चंपा में खुशबू नहीं आती है।
दोस्तों, मानसून के मौसम में अब बात आती है कि कौन सा फर्टिलाइज़र दे ताकि हमारा जो प्लांट है वो हेल्दी रहे। और ये जो फूल होते हैं ना, अक्सर लगातार बारिश के चलते ज़्यादातर गिरने लगते हैं गल के, तो गल के गिरे ना, ऐसे ही प्लांट्स में फूल बना रहे गुलदस्ते जैसा। और ये जो फूलों का जो खिलने का प्रक्रिया है वो लॉन्ग लास्टिंग रहे, दिसंबर तक ऐसे ही खिलता रहे। जब दिसंबर में शीतलहर जारी हो जाता है तब ये प्लांट्स के फूल और पत्तियाँ ख़त्म हो जाते हैं, तो उस समय ये रेस्ट में चला जाता है। मैंने अप्रैल में इसमें जो फर्टिलाइज़र दिया था उसके चलते देखिए कितने अच्छे से रिजल्ट निकल के आया है। तो वो जो फर्टिलाइज़र था मैंने तो वीडियो दी थी ही, साथ में देखिए अभी भी मैं दिखा देती हूँ। यहाँ ये बर्मी कंपोस्ट या फिर गाय की गोबर उस समय मैंने डाला था। और यहाँ देखिए ये थोड़ी सी दो मुट्ठी मैंने बॉन मिल लिया था और बॉन मिल हमारे प्लांट्स के रूट्स को हेल्दी रखता है। और ये देखिए ये चाय पत्ती है जो पी के हम फेंक देते हैं, वही धो के मैंने रखा है। ये नीम खली जो मिट्टी को हेल्दी रखता है। तो ये चार फर्टिलाइज़र मैंने बना के सॉलिड फर्टिलाइज़र अपने प्लांट्स को दिया था। और देखिए रिजल्ट कितना अच्छा निखर के आता है कि अभी तक इसमें इतने ज़्यादा फूल खिल रहे हैं। लेकिन दोस्तों अभी मानसून का मौसम है, आ गया है, रोज़ बारिश हो रही है, तो रोज़ बारिश के चलते ये फूल ख़राब हो जाते हैं। तो उसके लिए हमें ऐसी फर्टिलाइज़र देनी है ताकि ये फूल खिल के ख़त्म ना हो, ऐसे ही स्टिक में लगा रहे गुलदस्ते जैसा। तो उसके लिए मैंने दोस्तों इस समय जो फर्टिलाइज़र हम देते हैं वो है हमारा डीएपी। डीएपी के दाने डालने से इसके रूट्स हेल्दी रहते हैं। ये है डीएपी के दाने और ये ज़्यादा नहीं डालना है। और डीएपी तो डाल ही डाल ही सकते हैं, साथ में आप बॉन मिल भी अभी भी डाल सकते हैं। तो बॉन मिल भी दो मुट्ठी आप इस प्लांट्स में डाल सकते हैं। ये डीएपी पौधों को हेल्दी रखता है, मिट्टी को हेल्दी रखता है, इसके रूट्स को मजबूत रखता है। तो कोई भी फर्टिलाइज़र डालने के पहले दोस्तों हल्की फुल्की गुराई कर दे। अभी बारिश का मौसम चल रहा है तो मिट्टी सारी गीली है, तो इसके रूट्स को बचाते हुए हमें गुराई करनी है किराई किनारे किनारे। तो यहाँ पर देखिए मैंने हल्की ही गुराई की है। और ये जो डीएपी के दाने हैं दोस्तों इसको डालना है। तो ये दो प्लांट्स के लिए मैंने लिया है। देखिए दो गमले हैं मेरे पास, दोनों प्लांट्स एक बारह इंच का है, एक चौदह इंच का गमला है। तो इसमें मैंने देखिए किनारे किनारे गुराई करके किनारे किनारे ही डाल दिया है। इस तरह से बॉन मिल या फिर डीएपी के दाने आप डाल सकते हैं। बॉन मिल फूल जो खिलता है उसको बरकरार रखता है, ज़्यादा दिनों तक खिलते रहता है। और ये डीएपी के दाने जो मिट्टी को बहुत ही अच्छा से रिचार्ज करता है और इसके रूट्स को मजबूत करता है। तो ये देखिए दोनों तरह से मैंने डाल दिया है दोनों गमले में। लेकिन दोस्तों इसमें मैं पानी अभी नहीं डालूँगी क्योंकि बारिश का मौसम चल रहा है, अगर पानी डाल देंगे तो ख़राब हो जाएगा, ज़्यादा इसके गर्माहट आ जाएगी पौधों में। तो इसलिए हमें जब बारिश का पानी हो ही रहा है रोज़ तो पानी डालने की ज़रूरत क्या है, और मिट्टी पूरी गीली है। तो जब मिट्टी पूरी सूख जाए तभी हम इसमें पानी डालेंगे, वरना अभी पानी नहीं डालेंगे।
तो इस तरह से दोस्तों डीएपी और बॉन मिल हम अभी मानसून के मौसम में डाल के अपने प्लांट्स में ढेर सारा फूल ले सकते हैं और जो फूल खिलते हैं वो गिरेगा नहीं। इस तरह से देखे गमले में गिर चुका है, इस तरह से गिरते रहता है और ज़मीन पे ये पूरा ख़राब हो जाता है। तो ये फर्टिलाइज़र देंगे तो फूल गिरेंगे नहीं और इसी तरह पौधों में बना रहेगा प्लांट्स में और ज़्यादा दिनों तक फूल खिलता रहेगा। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी? अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कीजिएगा। मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा बेल आइकन घंटी के साथ, और एक कमेंट जरूर कीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक बाय दोस्तों, टेक केयर, हैप्पी गार्डनिंग।